ओम सिरीगने शायनमा दूस्तू एश्ट्रू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दूस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन कुम्ब राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लैफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्बराशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तों आज अचानक दन लाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तों सातिसात 39 से संबंदित किसी सुब समाचार की आज आपको प्राप्ती होगी आध्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ति का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर चित रहेंगे तथा उसका प्राप्त होगा दोस्तों सातिसात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रतीबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दुंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिन चरिया वे आदतों का विशेश रूप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्णे आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पढ़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कौसल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वेक्रिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबन्दित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तों साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगर्टिव हो सकता है दोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कार्य को इस्तिर्ता और गंबिर्ता पूर्व करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साफधान रहें साथिसाथ आर्थिक मामलों में भी साफधानी बरतनी की आपको आवश रकता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रिकार का समझोता ना करें साथिसाथ आज आपको अपने करोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवश रखें कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है वे लेंदेन में सावधानी बढ़ते हैं आप किसी साजिस या फिर सड्यंतर का शिकार भी हो सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजरगों के स्वास्थ का भी आपको ध्यान रखने की आवश्च रकता है साथिसाथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रखकर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मधूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोर्शन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयोग मिलेगा साति सात कार्रे विस्तार की योजना भी कार्रे रूप में प्रणित होगी परन्तु उस योजना पर पूरह परिक्षन जरूर करें साति सात नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परंतु के इमामलों में आपका स्वाब इमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची रावना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती है इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाई क्या है दोस्तो आज आप इसो नान आदी से निर्वत्र होने के बाद पूजा घर में हल्दी की माला लटकाएं और भगवान श्री लक्षमी नाराण के मंदिर में जाकर उनको आप लड़ू का भूग लगाएं और अपनी मनो काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विश्णो जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लही हैं समस्त परिशानियों कौन्त करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान श्री हरी विश्णो जी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री हरी विश्णो वस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद